नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी में ज़ोरों शोरों से लगे हुए होंगे। मैं प्रिय रंजन एक बार फिर स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल सुमन क्लासेस में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जैसा कि हमने स्टार्ट किया था ट्रिपल स्टार सीरीज़ की परसेंटेज की वीडियो में, तो हमने अब तक जो है सात वीडियोस हमने रिकॉर्ड कर लिया। ये जो है परसेंटेज की हमारी आठवीं वीडियो है, जिसमें हम परसेंटेज के जो आगे के सवाल है वो करेंगे। परसेंटेज में जो मेन टॉपिक होते हैं वो जो है अर्थमेटिक की रीड हो, होती है। हाँ, अर्थ जो परसेंटेज होता है वो अर्थमेटिक का बेस होता है, उसी के अराउंड जो है सारी ट्रिक्स घूमती हैं। उसका जो ओरिजिन है, स्टार्टिंग जो है ट्रिक्स की, वो परसेंटेज से ही होती है, इसलिए परसेंटेज बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग परसेंटेज की वीडियोस जो है बहुत अच्छे से देख रहे होंगे, लेकिन हम आपका जो रिस्पांस है कमेंट बॉक्स में मुझे बहुत कम दिख रहा है, तो थोड़ा सा मुझे भी मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है कि मैं मेरे स्टूडेंट मेरे बारे में क्या सोचते हैं, कैसा फीडबैक है, वो उस चीज़ के बारे में लेके मैं आपसे चाहता हूँ कि आप जो है हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें और अपना जो है महत्वपूर्ण फीडबैक जो है वो हमें ज़रूर दें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले ज़रूरी सूचना, अगर आपको हमारे पढ़ाने का तरीका पसंद है और आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं सुमन क्लासेस की ऐप डाउनलोड करके, जो कि आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमसे ऑफलाइन जुड़ना चाहते हैं तो ऑफलाइन भी जुड़ सकते हैं। हमारे दो ब्रांचेज हैं, BABU GAON CHOWK कोर्रा और दूसरी है Ananda chowk Guru Govind Singh road के पास। ठीक है, Guru Govind Singh रोड की ब्रांच है वो MAIN BRANCH है हमारी। वहाँ पे जो है चौबीस घंटे चौबीस घंटे नहीं, सुबह नौ से शाम को पाँच या छः बजे तक आपको कोई ना कोई हमेशा अवेलेबल मिलेगा आपको रिसेप्शन पे, आपको अटेंड करने के लिए, आपको जानकारी देने के लिए। या फिर अगर आप आप अगर आने में असक्षम हैं तो आप हमसे नीचे दिए जा रहे नंबर पर संपर्क करके आप जानकारी हासिल कर सकते हैं, या फिर आप हमारे यहाँ पे इस पे व्हाट्सअप करके हमसे ऐप ऐप को डाउनलोड करने के लिए लिंक भी ले सकते हैं, जिससे कि आपको पता है कि प्ले स्टोर पे जो आप आजकल कंट्रोवर्सी चल रही है कि प्ले स्टोर पे जो भी एप्लीकेशन पे पढ़ा रहे हैं टीचर्स या कोचिंग वाले, तो उनसे जो ऐप प्ले स्टोर वाले जो है गूगल जो है वो थर्टी परसेंट चार्ज कर रहा है, तो उस कारण हमें भी फीस महंगी पड़ रही है। तो अगर आप हमसे व्हाट्सएप पे मैसेज करके लिंक के द्वारा डाउनलोड करते हैं तो आपको कोर्सेज और सस्ते पड़ेंगे। ठीक है, तो इसलिए अगर आप हमसे बहुत पढ़ना चाहते हैं और हमारा जो कोर्सेज है बहुत ही कम दाम है, बहुत ही अच्छे सिस्टमेटिक तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको ग्रो करवाएगा आपके तैयारी में, इसलिए आप अगर हमसे जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे दिए जा रहे नंबर पर संपर्क कीजिए या फिर हमारी ऐप्स को डाउनलोड कीजिए। ठीक है, ये तो थी ज़रूरी सूचना। तो चलिए शुरू करते हैं आज के परसेंटेज की वीडियो को। ठीक है, जैसा कि मैंने परसेंटेज में आपको क्वेश्चन नंबर पंद्रह तक कराया था, हमारा जो है टाइप थ्री चल रहा था, है ना। ये जो है हमारा टाइप टाइप जो है ये थ्री चल रहा है ना, टाइप थ्री चल रहा है। तो अब ये टाइप थ्री में मैंने क्वेश्चन पंद्रह तक कराए थे, आज मैं और करीब करीब तेरह या चौदह क्वेश्चन है समथिंग वो करवाऊंगा, जिसके बाद हमारा ये टाइप थ्री जो है ख़त्म हो जाएगा लगभग। इसके बाद मैं टाइप टाइप फोर पे आऊँगा, जिसमें मैं आपको प्रोपोर्शन के बारे में कुछ बताऊंगा, अनुपात के बारे में आपको बताऊंगा। जब ये टाइप ख़त्म हो जाएगा, आज ये टाइप ख़त्म हो जाएगा, इसके बाद जो अगली वीडियो है उसमें मैं अनुपात प्रोपोर्शन के बारे में बताऊंगा। वो काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है, वो कुछ लोगों को उसका कॉन्सेप्ट जो समझ में नहीं आता, सिर्फ वो क्वेश्चन के बेसिस पे उसको मेथड याद कर लेते हैं, लेकिन उसका बेसिस और उनका उसका जो आधार होता है उसके बारे में उनको कोई जानकारी नहीं होती। क्वेश्चन बनाना तो सीख जाते हैं, लेकिन जब कॉन्सेप्ट की बारी आती है, क्वेश्चन अगर थोड़ा बहुत टिल्ट हो गया, कोई नया टाइप का क्वेश्चन आ गया, तो उसमें बच्चे अटक जाते हैं। तो इसलिए मैं उसका जो बेस बेसिक है वो भी अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा और उसके जो ट्रिक्स है वो तो बताऊँगा ही बताऊँगा, ठीक है। तो फिलहाल उससे उस पर आने से पहले हमारा जो बचे हुए क्वेश्चन है टाइप थ्री के उसको कंप्लीट करते हैं, फिर हम लोग आएंगे टाइप थ्री फोर पे, ठीक है। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्सटीन क्या बता रहा है, ये एक सर्टेन नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है, कुछ बच्चे जो है वो एक एग्जाम में अपियर हुए, ठीक है। स्कूल एक्स से कुछ बच्चे अपियर हुए, ठीक है, एक एग्जाम में, उसमें क्या हुआ, तीस परसेंट बच्चे फेल हो गए। पहली लाइन ये बता रहा है। ये दूसरी लाइन क्या बता रहा है, स्कूल एक्स के कंपैरिजन में डेढ़ सौ परसेंट ज़्यादा बच्चे स्कूल वाई वाई में अपियर हुए और उसमें से जो है अस्सी परसेंट उस वाई में से जो है स्कूल वाई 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 में कुछ बच्चे अपियर हुए जो कि एक्स से डेढ़ सौ परसेंट ज़्यादा है, ठीक है। इसके बाद क्या बोल रहा है, अस्सी परसेंट बच्चे पास हुए, कि, किस कौन से स्कूल के, दोनों स्कूल के मिला के, एक्स और वाई को दोनों को मिला के जो बच, बच्चे पास हुए हैं वो अस्सी परसेंट है। हमें अब पूछा है कि कितने प्रतिशत बच्चे वाई स्कूल में फेल फेल किए, हाँ वाई स्कूल में जो बच्चे हैं वो कितने प्रतिशत फेल किए, यही हमसे पूछा है। मैंने क्वेश्चन तो एक सांस में एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन बहुत कम लोगों को समझ में आया होगा। तो चलिए इसको ब्रेक करते हैं, ठीक है। स्कूल एक्स है, हाँ स्कूल एक्स में मान लेते हैं सौ पर सौ परसेंट बच्चे हैं, सौ परसेंट को सौ ले लेते हैं। कुछ बच्चे पास हुए, कुछ फेल हुए, पास कुछ हुए, कुछ फेल हुए। फेल कितने हुए, तीस बच्चे हुए, और पास कितने हुए, तीस बच्चे फेल हुए, सौ बच्चे हैं तो कितने बच्चे पास होंगे, सत्तर बच्चे पास होंगे, यही दिया है, ठीक है।
ठीक है ना। अब इसके बाद क्या दिया है हमें, वाई में, वाई के लिए हमें क्या दिया है, वाई में कुछ बच्चे एडमिशन लेते हैं। कितने बच्चे लेते हैं, एक्स से डेढ़ सौ परसेंट ज़्यादा। तो अगर एक्स में डेढ़ सौ, सौ बच्चों ने एडमिशन लिया तो इससे डेढ़ सौ ज़्यादा, सौ प्लस डेढ़ सौ कितना हुआ, ढाई सौ। कितना हुआ, ढाई सौ बच्चे ने इसमें एडमिशन लिया, ठीक है। इसमें इन्होंने एग्जाम में अपीयर, एडमिशन नहीं लिया, सॉरी एग्जाम में अपीयर हुए, ठीक है, एग्जाम में बैठे ये लोग, कुछ पास हुए कुछ फेल हुए, ठीक है। पास फेल यहाँ पे नहीं दिया है, इसके वाई के बारे में हमें कुछ नहीं दिया है, लेकिन एक महत्वपूर्ण जानकारी हमें क्या दी है कि जो टोटल बच्चे हैं उसका अस्सी परसेंट जो है इन्होंने पास कर गए, ठीक है। टोटल कितने बच्चे हैं यहाँ पे, एक्स में सौ और वाई में ढाई सौ, टोटल एक्स और वाई मिला के उसमें से अस्सी परसेंट बच्चे पास हुए। तो ढाई सौ प्लस ढाई सौ कितना हुआ, साढ़े तीन सौ गुने अस्सी परसेंट। अस्सी परसेंट को हम क्या लिख सकते हैं, मैंने पहले भी आपको बताया, अस्सी परसेंट को हम अस्सी बटे सौ लिख सकते हैं, अस्सी बटे सौ लिख सकते हैं। ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, तो फिर ये जो है ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, तो ये पॉइंट एट बन जाएगा। ये देखिए अस्सी से ये सौ को देंगे भाग, तो ये ये जीरो जीरो कट गया। ये आठ को दस से भाग, आठ को दस से भाग देंगे तो जीरो पॉइंट एट आएगा, तो हमारा ऐसे ही पॉइंट एट आ गया। ये चीज़ मैंने बताई हुई है, फिर भी आप लोग को बताना पड़ता है कि बार बार आप भूल जाते हैं, कोई कमेंट में रिस्पॉन्स भी नहीं मिल रहा है, जिस कारण मैं बता सकूँ कि बच्चों को समझ में भी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर से अपना फीडबैक दीजिए। तो ये पॉइंट एक हटा दिया मैंने यहाँ से, तो एक ज़ीरो यहाँ से हट जाएगा, इतना पता नहीं, पैंतीस आठ है दो सौ अस्सी, ठीक है, पैंतीस को आठ से गुना करेंगे तो दो सौ अस्सी आएगा, यानी कुल जो है दो सौ अस्सी बच्चे पास किए, ठीक है। यहाँ पे सत्तर पास किए और कुल जो है अस्सी है, तो बचा कितना, दो सौ दस। दो सौ अस्सी कुल पास किए, एक्स में जो है सत्तर पास किए, तो वाई में कितने पास किए होंगे, दो सौ दस पास किए होंगे, ठीक है ना। और फेल कितने किए होंगे, तो ढाई सौ, ढाई सौ, ढाई सौ में से दो सौ दस घटा देंगे तो कितने फेल किए होंगे, चालीस, ठीक है ना, चालीस फेल किए। तो पूछा मैं कि जो है वाई में कितने परसेंट बच्चे फेल किए, तो 40 फेल किए, कितने में से कुल वाई स्कूल में कितने बच्चे थे, 250। तो जीरो से ये जीरो कट जाएगा, 25 की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक बटे चार, पच्चीस, एक बटे पच्चीस की फ्रैक्शन, एक बटे पच्चीस का फ्रैक्शन की वैल्यू क्या होती है, चार परसेंट, चार परसेंट यहाँ कर देंगे तो कितना आ गया, सोलह परसेंट आ गया। ऑप्शन हमारा थ्री, ठीक है, ऑप्शन थ्री हमारा सही है, ठीक है ना। ये हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह हो गया, क्वेश्चन नंबर सत्रह पे आते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या बोल रहा है, गीता ने जो है स्कोर किया थर्टी परसेंट मार्क्स और पचास मार्क्स से फेल हो गए। इस टाइप का क्वेश्चन मैंने शायद कल करवाया है पिछली वीडियो में, ठीक है। तो आप अब ये मैं क्वेश्चन फिर भी बता देता हूँ, उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ जाना चाहिए। बस कुछ नहीं है, थोड़ा सा ऐड किया हुआ है नई चीज़ और कुछ नहीं है। इसको मैं और जो है अगर आपने अगर आपने मेरी पहले वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ पहले जो है इसके जस्ट पहले वीडियो नंबर सात जो है वो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि मैं पुराना कॉन्सेप्ट नहीं बताने वाला। पुराना कॉन्सेप्ट आप पुरानी वीडियो में देखिएगा, मैं इसको और शॉर्ट तरीके से बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं ये सवाल को। गीता ने जो है स्कोर किया तीस परसेंट मार्क्स और पचास मार्क्स से फेल हो गई, ठीक है। और संदीप ने जो है पैंतालीस परसेंट मार्क्स स्कोर किया और उसने जो है पच्चीस परसेंट ज़्यादा लाया, जो कि मिनिमम पासिंग मार्क्स चाहिए था उससे ज़्यादा, पच्चीस मार्क्स उसके ज़्यादा है किससे, मिनिमम जो पासिंग मार्क्स था उससे। और गीता के पचास मार्क्स के किस किसमें कम है, जितना पासिंग मार्क्स में पचास कम है, मतलब पचास मार्क्स के चलते वो फेल हो गई। और, और जो संदीप है उसको पच्चीस मार्क्स ज़्यादा मिले जितने पास होने की ज़रूरत थी उससे ज़्यादा, ठीक है। अब बताना है विमल ने कितने मार्क्स स्कोर किए, अगर उसका जो है चौंसठ परसेंट मार्क्स उसने लाए हैं तो उसका मार्क्स कितना है, परसेंट में इसको दिया है, हमें उसको ओरिजिनल मार्क्स में उसको बताना है, ठीक है। ओरिजिनल नंबर में बताना है, परसेंटेज में दिया हुआ है, ठीक है। विमल ने चौंसठ परसेंट मार्क्स स्कोर किए तो उसके कितने नंबर मार्क्स आए, यही हमें बताना है। तो देखिए इसको थोड़ा सा नीचे लेके आते हैं।
ठीक है, ये जो गीत, गीता ने जो है तीस परसेंट स्कोर किया, ठीक है ना। इसमें अगर पचास जोड़ देंगे, पचास मार्क्स के चलते फेल हो गए, और इसमें पचास मार्क्स जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा, पासिंग मार्क्स हो जाएगा, ठीक है ना। इस ये हो जाएगा इसका पासिंग मार्क्स, ठीक है ना। और इसी तरीके से संदीप के लिए जो है इसने पैंतालीस मार्क्स स्कोर किए, ठीक है, और इसके कितने मार्क्स ज़्यादा थे, पच्चीस मार्क्स ज़्यादा पासिंग मार्क्स है। तो अगर हम इसमें से पच्चीस मार्क्स घटा दें तो इसका भी ये पासिंग मार्क्स आ जाएगा इसी, ठीक है ना। ये चीज़ आपको समझ में आएगी। फिर ये तो मैं लिखने के लिए बता रहा हूँ, एग्जाम में आप कैसे करेंगे। अगर मैं इसको यहाँ ले जाऊँ तो दोनों का पासिंग मार्क्स तो बराबर हो गए, एक चीज़ तो छूट गया था यहाँ पे, क्योंकि ये दोनों बराबर हो जाएंगे, क्योंकि ये दोनों ही पासिंग मार्क्स हैं, एक ही एग्जाम के हैं और एक पासिंग मार्क्स है। तो क्या करेंगे, इस थर्ट इस थर्टी को इस थर्टी को इधर ले जाएंगे, इस पच्चीस को इधर लेके आएंगे, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा, पंद्रह परसेंट बराबर पचहत्तर, ये हो जाएगा। ये तीस आपका इधर चला जाएगा, ये पच्चीस आपका इधर चला जाएगा, तो ये माइनस जो है प्लस में बदल जाएगा, पचहत्तर हो जाएगा, और ये जो इधर चला जाएगा। तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको रिवर्स, एक्चुअली इसको रिवर्स कर लेना चाहिए था, समझने आसानी होती है, लेकिन इससे भी काम चल जाएगा, ठीक है। ये तो हमने यहाँ पे लिखने इसी तरह बताया, लेकिन आप एग्जाम में कैसे करेंगे, आप क्या करेंगे, डायरेक्ट तीस को यहाँ ले जाएंगे, पैंतालीस में से घटा देंगे, जो परसेंटेज है वो घट जाएगा, एक दूसरे से घट जाएगा। बड़ा परसेंटेज पैंतालीस परसेंट तीस से घट जाएगा, कितना आएगा, पंद्रह परसेंट, और ये मार्क्स है दोनों ऐड हो जाएंगे, ठीक है। अगर इस टाइप का सेम लैंग्वेज में सवाल देता है तो आपको क्या करना है, मार्क्स को ऐड कर लेना है, पचास मार्क्स प्लस पच्चीस मार्क्स पचहत्तर मार्क्स, ठीक है। तो ये क्या हो गया, यहाँ पे आप काट काट पीट करेंगे तो एक परसेंट की वैल्यू हो गई आपकी पाँच पर पाँच, ठीक है ना, एक परसेंट की वैल्यू पाँच हो गई, तो चौंसठ परसेंट की वैल्यू क्या हो जाएगी, चौंसठ गुने पाँच तीन सौ बीस, ठीक है ना। ऑप्शन फोर आपका राइट आंसर है। ये टेबल आपको अच्छे से याद होने चाहिए। चौंसठ को मैंने ऐसे कैसे किया, बहुत ही आसान तरीका है। देखिए चौंसठ को मैंने पाँच से कैसे गुना किया, मैंने क्या किया, दस से गुना करके दो से भाग दिया। पहले मैंने दो से भाग दिया तो क्या आ जाएगा बत्तीस, और ये दस करने के लिए तीन सौ बीस, इस तरीके से मैंने गुना किया, ठीक है। मैंने पाँच से गुना ना करके पहले दो से चौंसठ को भाग दिया, फिर दस से गुना कर दिया, ठीक है। ये स्ट्रेटेजी आपको अपनानी है दस से गुना करने के लिए, बेहद ही आसान है। धीरे धीरे कैलकुलेशन भी मैं बताता जा रहा हूँ कैसे कैसे कैलकुलेशन करनी है, तो उस हिसाब से आप भी वो चीज़ करेंगे। उफ।
क्वेश्चन नंबर अठारह, ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कह रहा है, एक सर्टेन नंबर ऑफ, अ, कुछ, कुछ, अ, बच्चे हैं जो कि एग्जामिनेशन में एप-, ये तो नहीं, नहीं, टोटल, अच्छा ये थो-, अलग क्वेश्चन है, सो लैंग्वेज लगभग सेम है लैंग्वेज, लेकिन क्वेश्चन अलग है। हाँ? एक स्कूल में जो कुछ बच्चे हैं, हाँ, ठीक है, ए-, एक स्कूल है एक्स, उसमें से कुछ बच्चे जो अपीयर हुए एग्जामिनेशन में, ठीक है, एक्स स्कूल के कुछ बच्चे अपीयर हुए एग्जामिनेशन में, जिसमें से कि बीस परसेंट स्टूडेंट जो है फेल हो गए, ठीक है। अब जो है स्कूल वाई में जो है कितने बच्चे हैं, स्कूल एक्स से तीस, एक सौ तीस परसेंट ज़्यादा है, ठीक है। स्कूल वा-, वाई में जो है, स्कूल वाई में एक सौ तीस परसेंट ज़्यादा बच्चे हैं स्कूल एक्स से जो कि अपीयर हुए एग्जाम में, ठीक है। नाइन्टी परसेंट जो है दोनों स्कूल के बच्चे पास हो गए, दोनों स्कूल के कंबाइन जितने बच्चे थे उनको मिला के जो है नाइन्टी परसेंट बच्चे पास हो गए। तो हमें बताना what is the percentage of student from Y who failed, मतलब कि कितने परसे-, प्रतिशत बच्चे स्कूल वाई, वाई के फेल हुए, ठीक है, वाई स्कूल के कितने परसेंट बच्चे फेल हुए हमें ये बताना है। तो चलिए करते हैं, सेम चीज़ है, सेम वैसे ही करेंगे। इसको देखिए ट्रिक से भी मैं बता सकता हूँ, लेकिन ट्रिक से कंफ्यूजन ज़्यादा होती है, तो अब हम लोग लैंग्वेज के हिसाब से, अ, क्वेश्चन को करेंगे, ठीक है। इसको मैं फ्रैक्शन को वन बाय फाइव को शॉर्टकट में भी कर सकता हूँ, लेकिन वो थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाएगा, ठीक है। तो जैसा लैंग्वेज दिया है उस हिसाब से करेंगे तो चीज़ें आसान रहेगी। चीज़ों को ज़्यादा शॉर्टकट के चक्कर में कभी-कभी मुसीबत भी पड़ जाती है, तो उससे उसको अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। Short, sometimes shortcut is worse, मतलब long cut is better than shortcut है, ये समझने की ज़रूरत है। चलिए स्कूल के सवाल पे आते हैं। स्कूल एक्स में जो है सौ बच्चे हमने माना, जिसमें से कि बीस परसेंट फेल हो गए, कुछ पास हुए कुछ फेल हुए। फेल कितने हुए, बीस बच्चे फेल हुए। बीस बच्चे अगर फेल हुए तो अस्सी पास होंगे ना, ठीक है ना, अस्सी पास होंगे। इसी तरीके से वाई में हम करते हैं, वाई में कितने हैं हमारा एक सौ तीस ज़्यादा है एक्स से, ठीक है ना, एक सौ तीस ज़्यादा है एक्स से, तो कितने हो गए यहाँ पे दो सौ तीस। एक्स में अगर सौ है और वाई में कितने एक सौ तीस ज़्यादा है, मतलब वाई में दो सौ तीस बच्चे हैं। अब कुछ इसमें से पास हुए, कुछ इसमें से फेल हुए, ठीक है ना। अब हमें क्या दिया है कि नाइन्टी परसेंट दोनों बच-, दोनों स्कूल के बच्चों को मिला के लोग पास हुए, ठीक है। टोटल कितने बच्चे हैं तीन सौ तीस, एक्स प्लस वाई को मिला के तीन सौ तीस बच्चे, इसमें से नाइन्टी परसेंट पास हो गए। इसके पहले वाले क्वेश्चन में बताया कि नाइन्टी को हम पॉइंट नाइन लिख सकते हैं, ठीक है ना, पॉइंट नाइन लिख सकते हैं ना नाइन्टी को, पॉइंट नाइन लिख लिया, पॉइंट नाइन लिख लिया। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे। पॉइंट से ये जो है जीरो हट जाएगा, एक पॉइंट से ये जीरो हट गया, तो इसके बाद क्या तैंतीस गुने नौ दो सौ संतानवे। पहाड़े याद कर लीजिए, चालीस तक मैंने बोला है, कम से कम चालीस तक पहाड़े याद होने चाहिए, ठीक है। दो सौ संतानवे बच्चे जो है कुल पास हुए। एक्स में कितने बच्चे पास हुए, अस्सी, तो एक्स में अस्सी पास हुए, टोटल दो सौ संतानवे है, तो वाई में कितने पास होंगे, दो सौ सत्रह, ठीक है ना। वाई में दो सौ सत्रह पास हुए तो बचे कितना, दो सौ तीस बच्चे वाई वाई स्कूल में, दो सौ सत्रह पास हो गए, तो बचे कितना, तेरह बच्चे फेल हुए। अब हमें यही परसेंटेज हमें निकालना है, ठीक है ना, इसी का हमें परसेंटेज निकालना है। तेरह बच्चों का हमें परसेंटेज निकालना है कि वाई में जो तेरह तेरह बच्चे फेल हुए वो कितना प्रतिशत है। तेरह कितने का है, तेरह बच्चे फेल हुए कितने में से, दो सौ तीस में से, ठीक है। यहाँ तक मिटा देता हूँ, इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ बहुत पहला पहला स्टेप था, तो यहाँ तक तो लिख ही लिया होगा। देखिए कैसे करेंगे, एक बटे तेईस की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक बटे तेईस की फ्रैक्शन वैल्यू होती है, मैंने फ्रैक्शन बोला है कि जब तक परसेंटेज चैप्टर कंप्लीट नहीं होता आपको एक से लेके बत्तीस तक और इसके बाद चालीस और एक पैंतालीस, दो चीज़ों की फ्रैक्शन आपको याद रखनी है, ठीक है। इसके अलावा कोई उपाय नहीं है। एक बटे तेईस की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, फोर पॉइंट थ्री फोर, और इसमें एक और ज़ीरो ऐड कर दिया, मतलब दस से गुना कर दिया, तो इसको भी दस से नीचे दस ले आ जाएगा ना, इसका भी नीचे दस आ जाएगा, ठीक है, इसके भी नीचे दस आ गया, मतलब पॉइंट जो है हमारा एक इधर सरक जाएगा, इधर पॉइंट एक सरक जाएगा, तो क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर थ्री फोर, यही आ जाएगा, ये आ जाएगा ना जीरो पॉइंट, यही आ जाएगा जीरो पॉइंट फोर थ्री फोर। तो इसको क्या करेंगे, जीरो पॉइंट फोर थ्री फोर को अब तेरह से गुना करेंगे तो क्या आएगा हमारा, तेरह चौके बावन, यही आएगा। थर्टीन फोर या फिफ्टी टू, पाँच बचा, पाँच हासिल पाँच, तेरह तीय उनचालीस और पाँच जोड़ेंगे चौवालीस, हासिल कितना चार, तेरह चौके बावन और एक छप बावन और इधर था चार था हमारे पास, चार जोड़ेंगे छप्पन, तो कितने के बाद दशमलव है, तीन डिजिट के बाद दशमलव है, तो यहाँ तीन डिजिट के बाद दशमलव लगा देंगे। तो हमारा क्या फाइव पॉइंट सिक्स फोर टू लगभग लगभग किसके नज़दीक आ रहा है, एक दशमलव तक सही स्थान अप्रॉक्स हमें बताना है। तो अप्रॉक्स जो हमारा फाइव पॉइंट सेवन लगभग फाइव पॉइंट सेवन बन रहा है। ऑप्शन नंबर फोर हमारा जो है सही है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सेम लैंग्वेज पे सेम सवाल है। ठीक है, एक एग्जाम एक एग्जामिनेशन में पैंतालीस परसेंट बच्चे जो अपियर हुए। ठीक है, नहीं नहीं, एक एग्जामिनेशन में कुछ बच्चे अपियर हुए हैं, जिसमें से कि पैंतालीस परसेंट बच्चे जो हैं लड़के थे और बाकी जो है लड़कियां थी। इसमें से साठ परसेंट जो है बॉय बॉयज़ और सत्तर परसेंट गर्ल्स जो है पास कर गए। एक बार फिर लड़कियों ने बाजी मारी, किताब का क्वेश्चन हो या ज़िंदगी का, लड़कियां हर बार बाजी मार रही हैं, इस बार भी उन्होंने बाजी मारी है सवाल में कम से कम। ठीक है, तो यहाँ पे सत्तर परसेंट लड़कियां पास कर गई। अब क्या बता रहा है, what is the percentage of student who failed. Nineteen क्यों लिखा, अच्छा यहाँ पे मिस, अच्छा अच्छा ये यहाँ ये थोड़ा सा टाइपिंग एरर है, ये थोड़ा सा सुधार। ठीक है, सत्तर साठ परसेंट बॉयज और सत्तर परसेंट लड़कियां फेल हो गए, तो हमें बताना है कितने प्रतिशत बच्चे जो हैं वो फेल हुए टोटल। ठीक है ना, टोटल कितने परसेंट बच्चे फेल हुए, ठीक है, यही बताना हमें। पैंतालीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, अब बोलेंगे सर पैंतालीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है नौ बटे बीस। ठीक है ना, कुल जो है बीस स्टूडेंट है हमारे पास, जिसमें से कि नौ बॉयज हैं। ठीक है ना, यही हमें सवाल में बोला है, कुछ बॉयज हैं कुछ गर्ल्स हैं। पैंतालीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है नौ बटे पैंता नौ बटे बीस, मतलब कुल बीस में से नौ जो है बॉयज हैं, बचे कितने गर्ल्स ग्यारह। ठीक है ना, ठीक है ना, यहाँ थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। नौ, नौ बॉयज हैं और ग्यारह गर्ल्स हैं। अब इसमें से बताया मैं साठ परसेंट जो है वो बॉयज पास हुए, सत्तर परसेंट लड़कियां पास हुई, ठीक है। तो बॉयज जो है चालीस परसेंट फेल किए होंगे आपको, यही ना फेल किए होंगे। साठ परसेंट अगर बॉयज पास किए तो चालीस परसेंट फेल किए होंगे, सत्तर परसेंट गर्ल पास किए तो तीस परसेंट गर्ल फेल किए होंगे। तो मैंने आपको वेटेड एवरेज का वीडियो में पिछली बार बताया था, पिछली जस्ट पिछली वीडियो में बताया, वीडियो नंबर सात में ही मैंने बताया है कि परसेंटेज की सीरीज में वेटेड एवरेज कैसे निकालना है। एक बार फिर बता देता हूँ, ठीक है। क्या करना है, हम ये चालीस को नौ से गुना करेंगे, चालीस नौ कितना आ गया तीन सौ साठ परसेंट, और ये कितना है तीस को ग्यारह से गुना कर लेंगे तो कितना आ जाएगा तीन सौ तीस परसेंट। अब इसको क्या करेंगे, इसको जो है दोनों का एडिशन से घटा देंगे, डिवाइड कर देंगे, ग्यारह और नौ इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा बीस। कितनी ये कौन, इस ग्यारह और नौ को जोड़ेंगे तो आएगा बीस, तो इसको ती, ये तीन सौ साठ और तीन सौ तीस को जो है छः सौ नब्बे, इसको इसको काटेंगे, उनसठ का आधा कितना होता है, उनहत्तर का आधा चौंतीस पॉइंट पाँच परसेंट, कौन सा है ऑप्शन फोर, ठीक है। इस तरीके से भी कर सकते हैं। और इसको एक और वेटेड एवरेज का ही थोड़ा सा हाई फाई फॉर्म है डेविएशन, वो भी एक बार बता ही देता हूँ। मान लेते हैं कि हमारा ओवरऑल जो है एक टाइम पे ओवरऑल जो है कितना है थर्टी परसेंट हमारा आया, ठीक है, थर्टी परसेंट ओवरऑल मान लिया हमने कि बच्चे जो है फेल किए, ठीक है। और ये थर्टी में से कितना ज़्यादा है, ओवरऑल तो हमारा थर्टी परसेंट है, प्लस ये जो है थर्टी, ये चालीस जो है थर्टी में से कितना ज़्यादा है, आप बोलेंगे सर दस ज़्यादा है, ठीक है ना, दस ही ज़्यादा है, दस ज़्यादा है ना, आप बोलेंगे दस ज़्यादा है, ठीक है, इसको हटा देते हैं। ये थर्टी को यहाँ लिख दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये तो ओवरऑल थर्टी परसेंट को मैंने यहाँ पे थर्टी परसेंट यहाँ पे ले लिया, ठीक है। अब ये थर्टी में से कितना ज़्यादा है, दस ज़्यादा है, तो दस, इस दस को इस नौ से गुना कर देंगे, कितना आ गया नब्बे। अब इसको जो है टोटल में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, टोटल हमें टोटल की वैल्यू निकालनी है तो इसलिए इन दोनों से डिवाइड होगा, ठीक है, इन दोनों के सम से, योग से डिवाइड होगा। नौ और ग्यारह का योग बीस, तो इसको और इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, ये दो से काटेंगे तो ये कितना आ जाएगा चार पॉइंट पाँच, तो कितना आ गया तीस और चार पॉइंट पाँच, तीस और चार पॉइंट पाँच कितना आ गया चौंतीस पॉइंट पाँच, हमारा सही आंसर है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा आपको।
ठीक है, उधर थोड़ा सा दूर पड़ जाता है और थोड़ा सा अजीब ही दिखने लगता है, तो इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि उस साइड अवॉइड करूँ। ठीक है, थोड़ा अजीब ही दिखने लगता है, नहीं। क्वेश्चन नंबर 19 हो गया। क्वेश्चन नंबर 20, चलिए क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोल रहा है हमारा, एक एग्जामिनेशन में बी ने जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाया ए से, और ए जो है 10% कम मार्क्स लाया सी से, और डी जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाया सी से। तो जो है व्हाट परसेंटेज, कितना प्रतिशत डी ने ज़्यादा लाया ए से, ठीक है, यही हमसे पूछा है, कितने प्रतिशत मार्क्स डी ने ज़्यादा लाया ए से, यही हमसे सवाल में पूछा है। तो चलिए करते हैं, क्या दिया है, ए बी सी और डी, ठीक है, ए बी सी और डी यही दिया है। ए ने हमारा जो है बी जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाता है ए से, 20 की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है 1/5, 20 की फ्रैक्शन वैल्यू 1/5। बी जो है एक ज़्यादा लाता है ए से, ए से कम पे तुलना हो रही है, मतलब एक पाँच की वैल्यू किसकी है ए की, और बी की एक ज़्यादा है, तो ए की 5 है तो बी की कितनी है 6। इसके बाद क्या दे बोल रहा है, इसके बाद हमें बोल रहा है कि ए जो है 10% कम मार्क्स लाता है सी से, ठीक है, 10% की फ्रैक्शन वैल्यू 1/10, 10% कम लाता है मतलब एक कम लाता है सी से, ठीक है, यही सवाल में दिया है सी से, तो सी की वैल्यू हमारी 10 है और एक कम मतलब ए की वैल्यू, ठीक है, यही हमें सवाल में दिया है। ए की वैल्यू अगर हमारे पास, सी की वैल्यू अगर हमारे पास 10 है तो उसमें से एक कम 9 जो है ए की वैल्यू, ठीक है, यही हमें सवाल में दिया है, ठीक है। अब इसके बाद सी तक हो गया, अब डी पे आते हैं। अब डी जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाता है सी से, यही हमें सवाल में दिया है। डी जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाता है सी से, डी जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाता है सी बी से, सॉरी सी से। डी जो है 20% ज़्यादा मार्क्स लाता है सी से, यहाँ पे आएगा ना, डी जो है ज़्यादा मार्क्स लाता है सी से, यहाँ पे आएगा ये इस प्रकार से, क्योंकि यहाँ पे ले आएंगे तो सारा से रेशियो तो सेम ही हो जाएगा, फिर कैलकुलेट कैसे करेंगे। एक लाइन में लाने के लिए उनका प्रॉपर इनका वैल्यू को डी और सी, हाँ ठीक है ना, सी की यहाँ से, ठीक है। अब कैसे करेंगे, अब इसको बेहद ही आसान तरीके से करेंगे, ठीक है। यही आपका फ्रैक्शन वैल्यूबल है। पाँच और छः कैसे आया, वो मैंने आपको बी और ए में जिस तरीके से आया, बी और ए का जो रिलेशन था वही रिलेशन सी और डी का लास्ट लाइन में है, तो आप उसी इसी प्रकार से समझ सकते हैं, ठीक है। सेम चीज़ है दोनों के बीच में, सिर्फ वहाँ पहली लाइन में ए और बी दिया है और आखिरी लाइन में जो, जो है सी और डी दिया है, ठीक है। सेकंड लास्ट लाइन में सी और डी दिया है, बस इतना ही फर्क है। अब क्या करेंगे, अब सी एक जगह पे दस है और सी एक जगह पे पाँच है, तो इसको क्या करेंगे, दो से गुना कर देंगे, ठीक है। दो से गुना कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा, ये अगर दो से गुना करेंगे तो ये बन जाएगा दस हमारा, ठीक है ना, और ये हमारा बन जाएगा बारह, ये हमारा बन जाएगा बारह, ठीक है ना। और ये दो भी गुना हो गया तो इसकी वैल्यू ख़त्म कर देते हैं। तो ये जो है दस, सी जो है हमारा दस बन गया, ये डी जो है बारह, तो यहाँ भी दस और ये दस बारह, ठीक है ना। अरे यहाँ पे नौ तो एक भूल ही गए, यहाँ पे एक ही वैल्यू नौ भी थी ना। अगर यहाँ पे एक, या अब यहाँ पे क्या करेंगे, लंबा ले गया मैं, सॉरी, यहाँ पे नौ मिसिंग था, वापस करते हैं, थोड़ा सा लंबा हो गया, फिर शॉर्टकट ले जाते हैं। दस है और यहाँ पे पाँच और छः। मैंने आपको सिंपली बताया है, नीचे थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, एक बार और वापस इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, थोड़ा सा ऊपर लेके जाता हूँ। हम्म, कैसे होगा, इसको थोड़ा सा सवाल फिलहाल के लिए ले जाता हूँ, बाद में हम लोग एडजस्ट करेंगे या फिर आगे व्हाइट बोर्ड यहीं पे कर लेते हैं, ठीक है। अब इस इक्वेशन को कैसे बैलेंस करें, इसको कैसे बैलेंस करेंगे मैंने आपको बताया है। पहली लाइन में पाँच छः से जा रहा है, ठीक है, दूसरी लाइन में नौ दस और तीसरी लाइन में पाँच और छः। मैंने आपको बताया है पाँच के सामने ये तीसरी लाइन खाली है तो तीसरी लाइन इधर से पाँच लेंगे, यहाँ पे पच्चीस नौ दो सौ पच्चीस, यहाँ पे दूसरी लाइन में नौ और दस दोनों है, ठीक है ना।
ये कॉम्प्लिकेटेड है, इसको वैसे ही करना पड़ेगा, इसको वैसे ही करना पड़ेगा, इसको एक एक करके इक्वेशन बैलेंस करना पड़ेगा, ठीक है। इसको अलग से नहीं कर सकते, इसको एक एक करके बैलेंस करना ही होगा, ठीक है। यहाँ पे दस है, यहाँ पे पाँच है, तो दोनों को बैलेंस करेंगे, कितना आएगा, यहाँ दोनों जगह दस आ जाएगा, इंटू दो करेंगे तो यहाँ पे दस हो जाएगा और यहाँ पे बारह, तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारे पास, डी की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी डायरेक्ट, सी की वैल्यू तो यहाँ दस हो गई, डी की वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी बारह, ठीक है। अब इस जगह पे आते हैं, इस जगह पे ए की वैल्यू नौ है, सी की वैल्यू दस है और डी की वैल्यू बारह है, लेकिन ऊपर जो है ए की वैल्यू पाँच है, तो क्या करेंगे, नीचे जो है पाँच से गुना करेंगे और ऊपर जो है नौ से गुना कर देंगे, ठीक है। ऊपर नीचे भी अगर पाँच से गुना करेंगे पैंतालीस, ऊपर करेंगे तो भी पैंतालीस, तो ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास पैंतालीस, और ऊपर जो हम नौ से गुना करेंगे, नौ छः कितना आ गया चौवन, और इसको पाँच से गुना करेंगे तो ये आ गया कितना पचास, पाँच गुने दस पचास, और इस पाँच को बारह से गुना करेंगे तो कितने आ गए साठ। मतलब हमारा ए की वैल्यू पैंतालीस है, बी की वैल्यू चौवन है, सी की वैल्यू पचास है और डी की वैल्यू साठ है, ठीक है। क्योंकि कॉम क्योंकि क्वेश्चन इतना कॉम दिया ही टफ टफ ही है बोलेंगे, कैलकुलेशन कैलकुलेटिव है, टफ तो नहीं बोलेंगे, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, तो इसलिए हमें यहाँ पे ये लाना पड़ा। तो सवाल तो आपने पहले देख लिया होगा, फिर भी मैं चलिए ठीक है सवाल छोड़ देते हैं, सवाल मुझे याद है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, आप बैक करके देख लीजिएगा, ठीक है। सवाल को, सवाल क्या था कि अब हमें बताना है डी जो है ए से कितना ज़्यादा है, तो डी जो है कितना ज़्यादा है ए से, ए से डी जो है पैंतालीस, ए जो है पैंतालीस है, डी साठ है, तो कितना ज़्यादा है पंद्रह ज़्यादा है, ठीक है ना, पंद्रह ज़्यादा है किससे, ए से। डी जो है पंद्रह ज़्यादा है किससे, ए से, ए कितना है पैंतालीस, पैंतालीस पंद्रह तीन पैंतालीस, क्या आ गया एक बटे तीन, एक बटे तीन की फ्रैक्शन वैल्यू क्या उठती है तैंतीस दशमलव एक बटे तीन, ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। यही आपका जो है आंसर है, यही है, ठीक है। यही सवाल में था कि डी जो है how much more than A, D more than obtain by A, ठीक है, यही सवाल में था।
ए के द्वारा प्राप्त अंकों से कितना अधिक है, ठीक है, यही है, डी द्वारा प्राप्त अंक ए द्वारा प्राप्त अंक से कितने अधिक है, ठीक है। मैंने थोड़ा सा वो करने में नाइन डिलीट हो गया था, इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया था, इसलिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लग गया, नहीं तो कैलकु इक्वेशन बैलेंस करना थोड़ा सा तो इसमें है, इक्वेशन बैलेंस करना करना पड़ेगा, तो कैसे बैलेंस करना है वो मैंने आपको यहाँ पे सिखाया, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस, द नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है इन क्लास, क्लास में जो है पैंतालीस है, ठीक है, जिसमें से कि जो है तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट यानी thirty three is to one by three percent जो है लड़के हैं और रेस्ट जो है लड़कियां, ठीक है। तो एवरेज स्कोर जो है गर्ल्स का जो है साइंस में जो है बा, बा छाछठ सही दो बटे तीन, sixty six is to two by three percent ज़्यादा है बॉयज़ से। तो हमें अगर एवरेज जो है सारे बच्चों का एवरेज मार्क्स स्कोर जो है सारे बच्चों का अठहत्तर है, तो हमें बताना है एवरेज लड़कियों का एवरेज स्कोर कितना है, ठीक है। ये हमें सवाल में दिया है। चलिए एक एक करके करते हैं, एक एक लाइन से। टोटल हमारे पास कितने हैं, पैंतालीस बच्चे, ठीक है, पैंतालीस बच्चे हमारे पास टोटल। एक स्कूल है, मान लेते हैं क्लास में, क्लास है ना, क्लास में पैंतालीस बच्चे, ठीक है, इस क्लास क्लास में पैंतालीस बच्चे हैं, जिसमें से कुछ बॉयज हैं कुछ गर्ल्स हैं। बॉयज जो हमारे पास कितने हैं, तैंतीस सही एक बटे तैंतीस तीन, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंटेज की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक बटे तीन। एक तिहाई बच्चे हैं लड़के हैं, तो बचे हुए कितने होंगे, दो तिहाई। एक तीन में से एक अगर लड़का है तो बचे कितने, दो में से तीन जो है लड़कियां होंगी, तभी तो ये कुल तीन बनेंगे। तो एक तिहाई कितना हो गया आपका पंद्रह, और दो तिहाई कितना हो गया, टू थर्ड कितना हो गया तीस, इतने ही हो गए। बॉयज जो है पंद्रह है, गर्ल्स जो है तीस है, इतना ही दिया है, ठीक है। यहाँ तक हो गया, ठीक है। अब शायद थोड़ा सा चमक रहा है बोर्ड यहाँ पे, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा ये कर दिया, ठीक है। पंद्रह लड़के हैं और तीस लड़कियां हैं, जिसमें से कि जो है गर्ल्स का जो स्कोर है साइंस में वो है छियासठ सही दो बटे तीन ज़्यादा है लड़कों से। छियासठ सही दो बटे तीन की फ्रैक्शन वैल्यू होती है Sixty six is to two by three की परसेंटेज वैल्यू होती है दो बटे तीन, यानी कि लड़कियां जो है दो ज़्यादा स्कोर करती है लड़कों से। लड़कों ने कितना स्कोर किया, तीन, तो लड़कियों ने दो ज़्यादा स्कोर करेंगे तो लड़कियां कितने स्कोर करेंगी, पाँच, ठीक है ना। लड़कियों का स्कोर कितना है, एवरेज जो है पाँच पाँच है, अगर लड़कों का तीन है तो, ठीक है। कितना है, लड़कियों का जो पाँच है और लड़ लड़कों का लड़कियों का जो पाँच स्कोर है और लड़कों का तीन, ठीक है। यहाँ भी लड़कियों ने बाजी मार ली, चलो एग्जाम में तो मारनी है लड़कों, कुछ तुम्हारा भी खून खोल रहा है कि नहीं, कुछ तुम लोग भी करने की कोशिश करो। एग्जाम में यहाँ नहीं, क्वेश्चन में नहीं तो एग्जाम में तो टॉप कर ही सकते हो, यहाँ तो लड़कियां बाजी मार रही हैं। चलो ठीक है, यहाँ पे ये आ गया, ये हमारा स्कोर था, ठीक है। लड़कियों ने पाँच स्कोर किया, लड़कों ने तीन एवरेज स्कोर किया। तो अब क्या करेंगे, लड़कों की संख्या पंद्रह और लड़कियों की तीस, तो इसको क्या है रेशियो में तोड़ लेंगे, ठीक है। इसको क्या करेंगे, इसका रेशियो ले लेंगे, पंद्रह और तीस का रेशियो क्या होगा, अगर पंद्रह और तीस को काटेंगे तो पंद्रह से एक से कटेगा, पंद्रह दुगुनी तीस, ये दो से कट जाएगा, ठीक है, ये दो से। ये लड़कों की संख्या, ये एवरेज मार्क्स है। तो, तो हमें अब हम इसमें से एवरेज मार्क्स निकाल सकते हैं इसका वेटेड एवरेज के माध्यम से। वेटेड एवरेज क्या बोलते हैं हमारा, तीन एकम तीन कितना हो गया, तीन, तीन दुगुनी दस, पाँच दुगुनी दस, तीन और दस तेरह, तेरह में से कितने भाग देंगे एवरेज निकालने के लिए, तीन से, और टोटल का निकालना दो और एक तीन। इसकी वैल्यू हमें कितनी दी है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में हमें कितनी दी है इसकी वैल्यू, अठहत्तर, अठहत्तर ऐसे काट लेंगे, तेरह छः का तेरह छः का अठहत्तर, एक की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, एक की वैल्यू आ गई हमारे पास अट्ठारह, ठीक है ना। अब हमें पूछा है गर्ल्स का स्कोर, एक की वैल्यू हमारे पास अट्ठारह है और हमें गर्ल्स का हमारे हमने जो निकाला है वो है पाँच, एक की वैल्यू अट्ठारह है तो पाँच की वैल्यू क्या होगी, इसको पाँच से गुना कर देंगे, इधर भी पाँच से गुना कर देंगे, ठीक है ना, इसको पाँच से गुना कर देंगे, इसे पाँच से गुना, इसका वैल्यू कितनी आ गई नब्बे, यानी गर्ल्स गर्ल्स का जो एवरेज मार्क्स है वो कितना आ गया नब्बे, ठीक है ना। इसी में बॉयज देता तो अठारह को तीन से गुना कर देते, बॉयज का एवरेज मार्क्स कितना अठारह तीन चौवन, बॉयज का पूछता तो चौवन हो जाता, चौवन ये रहा, ये बॉयज का भी दिया हुआ है लेकिन ये हमारा आंसर नहीं है, हमारा आंसर क्या है नब्बे, गर्ल्स का जो पूछा है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर इक्कीस हो गया, क्वेश्चन नंबर बाईस पे आते हैं।
सम स्टूडेंट, कुछ स्टूडेंट है सिर्फ गर्ल्स और बॉयज स्कूल में, ऐसे गर्ल्स बॉयज ही होते हैं, ठीक है। कुछ स्टूडेंट है सिर्फ बॉयज और गर्ल्स है, डिफरेंट स्कूल, अलग अलग स्कूल से एक ओलंपियाड में कंपटीशन में इन्होंने जो है उपस्थित हुए आए, ठीक है, जिसमें से कि ट्वेंटी परसेंट बॉयज और पंद्रह परसेंट गर्ल्स जो है फेल हो गए एग्जाम में, ठीक है। माफ करना, पंद्रह परसेंट जो है फेल हो गए, ठीक है। द नंबर ऑफ बॉयज जो कि पास हुए एग्जाम में वो कितने, सत्तर ज्यादा है किससे, गर्ल्स से। अगर बॉयज गर्ल्स अगर जी पा अगर जी अगर मान लीजिए गर्ल्स गर्ल्स ने अगर एक्स नम, एक्स नंबर ऑफ गर्ल्स अगर पास हुई तो बॉयज कितने पास हुए, बॉयज जो है एक्स प्लस सत्तर ज्यादा पास हुए, ठीक है, यही सवाल में दिए। अगर इसके बाद दिया है अगर टोटल जो है नब्बे स्टूडेंट फेल हो गए, कुल जो है नब्बे छात्र फेल हो गए, तो बताना हमें कितने जो है टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है परीक्षा में उपस्थित हुए थे, ठीक है, अपीयर हुए थे, यही हमें सवाल में दिया है। चलिए कर लेते हैं। एक स्कूल के ओलंपियाड में जो है अपीयर हुए, ठीक है, कितने ट्वेंटी परसेंट बच्चे और पंद्रह परसेंट बच्चे जो है गर्ल्स जो है फेल हो गए, और फेल कितने हुए टोटल नब्बे, नब्बे बच्चे, नब्बे बच्चे फेल, ठीक है। ट्वेंटी परसेंट बॉयज, यहाँ पे फिर लड़कियों ने बाजी मारी, यहाँ भी लड़के ज़्यादा फेल हो रहे हैं, और पंद्रह परसेंट गर्ल्स जो है वो फेल की, इनकी संख्या कितनी है नब्बे, यही है। बीस परसेंट लड़के फेल हुए, पंद्रह परसेंट लड़के लड़कियां फेल हुई, और कुल कितने फेल हुए नब्बे फेल हुए, ठीक है। और स्टार्टिंग में दिया सिर्फ लड़के और लड़कियां हैं, कंफ्यूजन ना क्रिएट हो इस चीज़ के लिए, हो सकता है टीचर भी अपीयर हो गए हो, कंपटीशन है, चलो ठीक है। इसके बाद क्या दिया सेकंड लाइन में, जब बॉय जो पास हुए वो कितने सत्तर ज्यादा है लड़कियों से, ठीक है, यही दिया एग्जाम में। अगर बीस परसेंट लड़के फेल हुए तो कितने अस्सी परसेंट लड़के पास हुए होंगे। यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है ना कि सत्तर जो है लड़के जो है ज्यादा पास हुए लड़कियों के कंपैरिजन में। चलो लड़कों ने कम से कम यहाँ बाजी मारी है भाई, इस क्वेश्चन में बाजी मारी है, एग्जामिनर ने कुछ दया दिखाई है, इक्वेशन बैलेंस करने की कोशिश की है, ठीक है। लड़के जो है अस्सी परसेंट पास होते हैं, लेकिन वो कितने ज़्यादा हैं, सत्तर ज़्यादा हैं लड़कियों से। मतलब अगर यहाँ पे लड़कियाँ पचासी परसेंट लड़कियाँ पास होती हैं, क्योंकि पंद्रह परसेंट फेल हुए तो पचासी परसेंट पास करेंगी ना, तो पचासी परसेंट पास करेंगी, उसमें भी जब सत्तर लोगों को जोड़ा जाएगा तब वो किसके बराबर आएंगे, बॉयज़ के बराबर आएंगे। क्यों? क्योंकि बॉयज़ जो है सत्तर ज़्यादा हैं लड़कियों से, तो सत्तर ज़्यादा हैं तो लड़कियों में सत्तर ऐड करके बैलेंस कर दिया, ठीक है। सत्तर यहाँ से ले जाके वहाँ ले गए, ठीक है, यहाँ से इक्वेशन बैलेंस हो गई, ठीक है। अब इस इसको जो है, अब इस चीज़ को मैं इधर ले जाऊँ, इसको मैं इधर ले जाऊँ, पचासी परसेंट को इधर लेके आ जाऊँ तो कोई दिक्कत है? इसको हटा दो और माइनस पचासी परसेंट ऑफ जी, और इस सत्तर को मैं इधर ऐसे सत्तर बैलेंस कर दूँ तो कोई दिक्कत है? मुझे नहीं लगता कोई दिक्कत है। अब क्या, दो इक्वेशन है, दोनों को बैलेंस कर देंगे। अब इसको क्या है, इस इस <clears throat> यहाँ अस्सी परसेंट बॉयज है, इसको भी अस्सी परसेंट कर लेंगे, इसको चार से गुना कर देंगे, इसको चार से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, चार से गुना करेंगे तो ये क्या हो जाएगा अस्सी, और इसको चार से गुना करेंगे, इसको चार से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, इसको करेंगे ये हो गया साठ, और उसको नब्बे को करेंगे तो कितना हो गया तीन सौ साठ, क्योंकि इस चार हम लोग अंदर ऑलरेडी ले गए, गुना कर ही दिया सब कुछ, तो ये हटा देते हैं, ठीक है। कैसे किया वो दिख गया। अब इसको कर लेंगे हिसाब किताब, अस्सी में से अस्सी घटाएंगे तो ये पूरा पूरी कट जाएगा, अस्सी में से माइनस पचासी घटाएंगे तो ये क्या प्लस में नहीं कन्वर्ट हो जाएगा, माइ यहाँ पे माइनस का साइन है, माइनस का साइन अंदर जाएगा तो ये प्लस में बदल जाएगा, प्लस में बदलेगा तो कितना हो जाएगा एक सौ पैंतालीस परसेंट जी, ये आ जाएगा। एक सौ पैंतालीस है और यहाँ पे सत्तर, यहाँ पे माइनस करना है हमें, तो कितना आ जाएगा ये दो सौ नब्बे, यही आ जाएगा। एक सौ पैंतालीस परसेंट की वैल्यू कितनी है दो सौ नब्बे, तो एक पर हंड्रेड परसेंट की कितनी हो जाएगी, यहाँ आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, मैं उतना नहीं बताने वाला। हंड्रेड परसेंट गर्ल्स यानी हंड्रेड परसेंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं, एक और एक इंटू जी कितना होता है जी, यानी गर्ल्स, गर्ल्स की संख्या कितनी हो जाएगी एक सौ पैंतालीस से 145 से ये कट जाएगा, ये दो बार, एक परसेंट की वैल्यू दो आ जाएगी, दो और सौ परसेंट की दो सौ, सौ परसेंट अपने आप में एक होता है, एक इंटू जी जी हो गया, तो ये क्या आ जाएगा दो सौ। ये बाकी आप एग्जाम में ऐसा नहीं करना है, आपको एग्जाम में डायरेक्ट ऐसे ही करना है, पैंतालीस से काटेंगे एक सौ पैंतालीस से और डायरेक्ट गर्ल्स जो है दो सौ आ जाएंगे, ठीक है। गर्ल्स की हमारी संख्या कितनी आ गई, दो सौ, दो सौ संख्या आ गई। और हमारे पास क्या दिया है, हमने क्या निकाला था पहले इक्वेशन में कि बीस परसेंट बॉयज, ठीक है, बीस परसेंट बॉयज प्लस पंद्रह परसेंट गर्ल्स बराबर कितना था हमारे पास, नब्बे था ना। तो अब पुट कर लेंगे, ठीक है, पंद्रह परसेंट गर्ल्स की जगह पे दो सौ पुट करेंगे तो दो सौ का पंद्रह परसेंट कितना होता है, तीस, ठीक है, इसकी जगह पे हम पुट कर लेंगे तीस, जी की जगह पे हम अगर दो सौ पुट करते हैं और पंद्रह परसेंट ऑफ दो सौ कितना होता है, तीस, ये होता है। अब ये तीस उधर जाएगा तो कितना बन जाएगा, ये तीस उधर जाएगा तो कितना बन जाएगा, साठ। बीस परसेंट बॉयज की संख्या कितनी है, साठ है, तो इसको पाँच से गुना कर देंगे, इसको पाँच से गुना कर देंगे और इसको भी पाँच से गुना कर देंगे तो कितना आ जाएगा, सौ परसेंट बॉयज की संख्या कितनी हो गई, तीन सौ। तीन सौ लड़के, दो सौ लड़कियां, कितने हो गए, पाँच सौ टोटल लड़के और लड़कियों की संख्या हो गई। बस यही एक मेन है, ये इक्वेशन जिसने बना लिया उसके लिए एग्जाम क्वेश्चन बन गया, ठीक है। और जिससे ये इक्वेशन नहीं बना उससे ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। बाकी सब तो पाँच, दो या चार या पाँच सेकंड का खेल है, बाकी धीरे धीरे जब प्रैक्टिस कर लेंगे, स्टार्टिंग में तो खैर नहीं बोलूँगा, स्टार्टिंग में तो खैर तीन या चार मिनट है। ये इक्वेशन जिसको समझ बन गया जिससे पहले बार, वही इस क्वेश्चन को बना पाएगा, जिससे ये इक्वेशन नहीं बना उसके लिए मुश्किल, ठीक है। एक इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है, ठीक है, एक इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में स्टूडेंट की ग्रेडिंग की गई है, असेसमेंट किया गया, सौ परसेंट का एक सौ मान लेते सौ परसेंट सौ परसेंट मार्क्स का एक एग्जाम है एक सब्जेक्ट का, जिसमें से तीस परसेंट जो इंटरनल के लिए मिलते हैं, बीस तीस परसेंट असाइनमेंट के लिए, चालीस परसेंट एक्सटर्नल के लिए, ठीक है, तो इतने मिलते हैं, ठीक है। अगर एक स्टूडेंट नाइन्टी परसेंट इंटरनल में लाता है, पंचानवे परसेंट असाइनमेंट में और पचहत्तर परसेंट एक्सटर्नल मार्क्स में, तो ओवरऑल उस बच्चे को कितने प्रतिशत मार्क्स मिले, यही हमसे सवाल में पूछा है, ठीक है।
चलिए करते हैं। इस टाइप का सवाल मैंने पहले भी बताया, फिर भी मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये मैं पहले बता चुका हूँ लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ। थैंक यू तो कमेंट बॉक्स में लिख ही सकते हैं। एक सवाल को दो से तीन बार करवा रहा हूँ एक ही टाइप के। इन एक एग्जाम, एक इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में जो है इंटरनल टेस्ट है, दूसरा क्या है असाइनमेंट है, तीसरा क्या है एक्सटर्नल एग्जाम, ठीक है। इंटरनल में तीस परसेंट कुल मार्क्स का है, कुल मार्क्स का तीस परसेंट जो है इंटरनल के लिए है, फिर तीस परसेंट ही असाइनमेंट के लिए है और चालीस परसेंट जो है एक्सटर्नल के लिए। इसका अगर हम रेशियो निकालेंगे तो कितना निकल जाएगा, तीन, तीन, तीन और ये चार, यही निकल जाएगा इंटरनल असाइनमेंट और एक्सटर्नल का। इसी रेशियो में मार्क्स, मार्क्स है कुल, इसी रेशियो में है मार्क्स, टोटल मार्क्स। अब एक स्टूडेंट ने नाइन्टी परसेंट इंटरनल में स्कोर किया, ठीक है, नाइन्टी परसेंट जो है इंटरनल में स्कोर किया, पंचानवे परसेंट असाइनमेंट में मिले इसको, पंचानवे परसेंट असाइनमेंट में मिले। इसके बाद जो है पचहत्तर परसेंट जो है एक्सटर्नल में मिले, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्योंकि डाटा बड़ा है, अब हम यूज करेंगे डेविएशन का। वेटेड एवरेज हम कब यूज करते थे, जब हमारा जो है डाटा आसान होता था, लेकिन यहाँ पे डाटा बड़ा बड़ा है तो वेटेड एवरेज हमारे लिए ज़्यादा सुटेबल होगा, ठीक है। वैसे तो बड़ा है लेकिन आसान भी है, लेकिन हम वेटेड एवरेज ही डेविएशन ही करेंगे क्योंकि वहाँ पे वो भी ट्रिक सीखनी ज़रूरी है। जितना टाइम वेटेड एवरेज को देंगे उतना ही डेविएशन को भी दीजिए, ठीक है। मान लेते हैं तभी आसान पड़ेगा। जितने एक क्वेश्चन अगर आप वेटेड एवरेज से सॉल्व कर रहे हैं तो कम से कम एक क्वेश्चन तो डेविएशन से ज़रूर सॉल्व कीजिए, और नहीं तो मेरी तो मेरा तो मानना है कि हर एक क्वेश्चन को डेविएशन ही ट्राई कीजिए, ज़्यादा सही रहेगा। एक बार ग्रिप बन गई तो डेविएशन वाकई बहुत कम टाइम कंज्यूम करेगा, और जिस टाइप का पैटर्न चल रहा है उसमें आपको जो है डेविएशन पे डेविएशन पे भी ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। ऐसा जो ऐसा पैटर्न चल रहा है उस हिसाब से मान लेते हैं नब्बे परसेंट हमारा जो है इसने टोटल स्कोर किया, ठीक है। यहाँ तो नब्बे का नब्बे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहाँ पे आते हैं, ये नब्बे में कितना जाता है, प्लस पाँच, ठीक है ना, प्लस पाँच है तो इसको क्या करेंगे, पाँच गुने पंद्रह, पाँच दिए पंद्रह प्लस पंद्रह परसेंट, और ये कितना है, ये कितना कम है, ये पंद्रह कम है, माइनस पंद्रह परसेंट कम है, पंद्रह चौके साठ, माइनस साठ परसेंट बटे कितना करना है, तीनों से कर निकाल लेंगे, तीनों में डिस्ट्रीब्यूट करना है ना हमें, तीन तीन और छः मतलब कितना दस, यही है ना, थोड़ा सा नीचे हो गया, नहीं यहाँ लिख लेते हैं, कहाँ ले जाए, यहाँ भी नहीं होगा, अगला बोर्ड ही यूज़ करते हैं। यहाँ हो गया कॉपी, और ये यहाँ पेस्ट कैसे होगा, अच्छा चलिए यहीं पे वापस करते हैं। हम्म। ये आया था ना यहाँ पे, ये चीज़ आई थी हमारे पास, एक बार मिटा ही देता हूँ, ठीक है, यहाँ ये मिटा देते हैं, अब इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, तो हमें डायरेक्ट इसका आंसर चाहिए ना। ये टोटल कितना था यहाँ पे दस, तीन तीन और चार के रेशियो में हमने डिवाइड किया था, तो ये क्या गया दस, तो नब्बे परसेंट यहाँ पे कितना आ गया, पंद्रह में साठ गया, माइनस पैंतालीस, माइनस पैंतालीस को साठ से भाग देंगे, दस से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा माइनस फोर पॉइंट फाइव, तो ये कितना आ जाएगा एट्टी फाइव पॉइंट फाइव परसेंट। कैसे घटाएंगे, पहले जो है क्योंकि ये चार से ज़्यादा है पाँच से कम है, तो नब्बे में से हम डायरेक्ट पाँच घटा देंगे, नब्बे में से पाँच घटाए पचासी, ठीक है। अब जितना इसमें कम है, ये जो पाँच में जितना कम है, पाँच में ये कितना कम है, ये जो है पॉइंट फाइव कम है, तो ये पॉइंट फाइव यहाँ जोड़ देंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे पॉइंट सिक्स होता, मान लीजिए यहाँ पे एक बार पॉइंट सिक्स होता, यहाँ पॉइंट सिक्स होता, तो तब भी हम, क्योंकि ये पाँच से ज़्यादा है, चार से ज़्यादा पाँच से कम है, तो पाँच घटाते हैं। अब ये जो है पाँच से कितना, पाँच में कितना कम है, फोर पॉइंट छः जो है चार में कितना कम है, ये कम है आपका जीरो पॉइंट चार जो है कम है, ठीक है, जीरो पॉइंट चार कम है पाँच में से, तो क्या करेंगे जीरो पॉइंट चार जो है यहाँ पे ऐड कर लेंगे, ठीक है। यही सिंपल ट्रिक है दशमलव को ऐड करने की। उम्मीद करता हूँ समझ में आएगा। और ये पचासी पॉइंट पाँच आपका आंसर है ऑप्शन फोर, ठीक है, और तो कोई ऑप्शन नहीं है, होगा भी कैसे, यहाँ लगता है मिसप्रिंट, नहीं नहीं ठीक है।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर 24 पे आते हैं। एक एग्जामिनेशन में जो है ज़रूरत है minimum, in an examination it is required to get a minimum. ठीक है, एक एग्जामिनेशन में 340 मार्क्स चाहिए कुल पास होने के लिए। एक स्टूडेंट जो है 244 मार्क्स लाता है और 12% से फेल हो जाता है, तो मैक्सिमम मार्क्स क्या है उसका? बेहद ही आसान, 340 मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। ठीक है, पास, पासिंग मार्क्स इसका कितना है? दो तीन सौ चालीस। एक बच्चा 244 लाता है, उसमें से अगर वो 12% और ले आता है तो वो पास हो जाता है। ठीक है ना, तो लेकिन तो ये पास हो जाता, तो ये क्या है? पा, पा, पासिंग मार्क्स के बराबर है। ठीक है ना, पासिंग मार्क्स के बराबर है तो पासिंग मार्क्स की जगह हम 340 लिख सकते हैं। तो 340 में से इधर घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, 12% की वैल्यू आ गई आपकी सौ, और इधर चार घटाएंगे छियानवे। ठीक है, छियानवे आ गए। मैंने कैसे घटाया, देखिए सौ में सौ, पहले मैंने तीन दो सौ चौवालीस में से सौ जोड़ा, ठीक है, सौ जोड़ा तो मेरे पास कितना आ गया, सौ जोड़ा तो आ गया मेरे पास तीन सौ चौवालीस, तीन सौ चौवालीस आ गया, लेकिन हम मुझे कितना चाहिए तीन सौ चालीस, तो मैं सौ में से चार घटा दिया तो कितना आ गया छियानवे। ठीक है, तो छियानवे मेरा वैल्यू आ गया। हमेशा एडिशन की तरफ जाइएगा तो कैलकुलेशन थोड़ी सी फास्ट हो जाती है। ठीक है, इस तरीके से मैंने किया। ठीक है, बारह परसेंट की वैल्यू छियानवे है तो इसको कैसे करेंगे, इसको या तो डायरेक्ट कर लीजिए काट के, इस तरीके से भी काट कर एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी आठ, तो सौ परसेंट की वैल्यू आठ सौ, इस तरीके से भी कर सकते हैं। या फिर इसको कर सकते हैं आप बारह अट्ठे छियानवे, एट पॉइंट नहीं, ठीक है यही सही है। एक इससे काटेंगे बारह अट्ठे छियानवे, एक परसेंट की वैल्यू आठ हो गई, तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, सौ परसेंट की वैल्यू आ गई आपकी आठ सौ। ठीक है, इधर लिख दिया क्योंकि उधर शायद कट जाता इसलिए मैंने इधर लिख दिया। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। सौ परसेंट की वैल्यू आठ सौ, ऑप्शन नंबर दो, बेहद ही आसान है। डायरेक्ट दो सौ चौवालीस में एग्जाम में आप कैसे करेंगे, इस ऐसा सम, डिट्टो सवाल आएगा तो क्या करेंगे, तीन सौ चालीस में से दो सौ चौवालीस घटा देंगे, क्या आएगा छियानवे, छियानवे को बारह से डिवाइड करेंगे फिर सौ से गुना करेंगे तो हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई आठ सौ। ठीक है, एक एग्जामिनेशन में जो क्या दिए, गोपाल ने 15% ज़्यादा मार्क्स स्कोर किया आशा से, और आशा ने कितने 10% ज़्यादा स्कोर किए सचिन से। How much percent more marks did Gopal secure than Sachin. मतलब इसने पूछा है कि गोपाल ने कितने मार्क्स ज़्यादा स्कोर किए सचिन से, ठीक है। तीन लोग हैं, गोपाल, आशा और सचिन। गोपाल, आशा और सचिन, ठीक है। गोपाल ने कितने स्कोर किया, 15% मार्क्स स्कोर किए। 15% की फ्रैक्शन वैल्यू तीन बटे बीस। गोपाल ने जो 15% ज़्यादा स्कोर किया आशा से, आशा से ज़्यादा स्कोर किया मतलब आशा जो है कितना स्कोर किया 20, और गोपाल ने कितना स्कोर किया 3 ज़्यादा 23, ठीक है। ये आ गई आपकी गोपाल और आशा की वैल्यू। आशा, आशा ने अब क्या दिया है, आशा ने जो है 10% ज़्यादा स्कोर किया सचिन से, ठीक है। 10% की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे दस, तो आशा ने 10% ज़्यादा स्कोर किया, आशा ने 10% ज़्यादा स्कोर किया मतलब 10 में एक ज़्यादा 11 स्कोर किया सचिन से, ठीक है, यही दिया है। अब क्या है, इक्वेशन बैलेंस कर देंगे। यहाँ पे क्या है ग्यारह, यहाँ पे ग्यारह, यहाँ पे भी ग्यारह लिख लेंगे, यहाँ पे बीस है तो यहाँ बीस लिख लेंगे। ग्यारह तीन तेईस गुने ग्यारह, मैंने आपको एक वीडियो में बताया है कि किसको कैसे करना है। पहले तो इसको दोनों को ऐसे ही एज इट इज लिख लेंगे, दो इधर है तो इधर लिख लेंगे, तीन इधर है तो तीन इधर लिख लेंगे, और बीच में क्या आएगा इन दोनों का जोड़, ठीक है, सम, तीन दो तीन और दो पाँच, ठीक है, ये आ गया दो सौ तिरपन, इन दोनों का गुणन आप चेक कर सकते हैं। ये आ गया ग्यारह दो सौ बीस, ये आ गया ग्यारह गुने बीस दो सौ बीस, और यहाँ पे दस गुने बीस दो सौ। अब हमसे सवाल में पूछा है गोपाल ने कितने ज़्यादा स्कोर किया सचिन से, गोपाल ने कितना स्कोर किया सचिन से ज़्यादा, तो आप बोलेंगे 200 में से <clears throat> दो सौ तिरपन में से 200 घटाएंगे तो तिरपन ज़्यादा स्कोर किया, तिरपन ज़्यादा स्कोर किया किससे, सचिन से, और सचिन ने कितना स्कोर किया 200, इंटू सौ कर देंगे, ये दो से दो कट गया और इसको काटेंगे कितना बचेगा यहाँ पे छब्बीस पॉइंट पाँच परसेंट, छब्बीस पॉइंट पाँच परसेंट, ऑप्शन बी आपका सही है, ठीक है। पच्चीस हो गया, ज़्यादा सवाल नहीं बचे हैं, कुछ एक ही है, ठीक है। एक क्लास है फाइव सेक्शन का, जिसमें कि पच्चीस, तीस, चालीस, पैंतालीस और साठ स्टूडेंट हैं, ठीक है। पांच सेक्शन है एक क्लास में, जिसमें से कि पांच खंड है, जिसमें से कितने पच्चीस, तीस, पैंतालीस, चालीस, पैंतालीस और साठ बच्चे हैं उसमें, ठीक है। अगर पास कितने परसेंट, अगर एक पहले में बीस परसेंट, दूसरे में तीस, तीसरे में पैंतीस, चौथे में चालीस और पांचवें में जो है सौ परसेंट बच्चे पास करते हैं, तो बताइए पूरी क्लास का पासिंग परसेंटेज क्या है, ठीक है। इसको कर लेंगे।
डायरेक्ट इसको रेशियो में तोड़िए पहले, इसको क्या पाँच से सारा जा सकता है, ठीक है। पहला, पहले के लिए पाँच, दूसरे के लिए छः, तीसरा आठ से आठ आ जाएगा, आठ पंजे चालीस, नौ पाँच पैंतालीस, बारह पंजे साठ, ठीक है। हर एक एक वैल्यू जो है पाँच से चली गई। पहले में बीस परसेंट, दूसरे में तीस परसेंट, तीसरे में पैंतीस परसेंट और चौथे में चालीस परसेंट, चौथे में कितने चालीस परसेंट बच्चे जो है पास किए, ठीक है। और पांचवें में सौ परसेंट, और तो कोई मुझे दिख नहीं रहा कटेगा, ठीक है। अब इसको कर लेंगे, या तो वेटेड एवरेज से कीजिए या तो फिर डेविएशन से कीजिए, जैसे आपकी इच्छा है वैसे कर सकते हैं। एक बार वेट इससे डेविएशन से किया था तब वेटेज एवरेज से कर लेते हैं। यहाँ पे क्या बीस गुने पाँच सौ परसेंट, सौ परसेंट प्लस यहाँ पे कितना है तीस गुने छः एक सौ अस्सी, और यहाँ पे पैंतीस आठ है दो सौ अस्सी, और यहाँ पे कितना है प्लस नौ गुने चालीस तीन सौ साठ, ठीक है ना, इसके लिए तीन सौ साठ, और वहां पे आ गया आपका बारह सौ। तीनों को जोड़ लेंगे, सौ सौ और एक सौ अस्सी, दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी और दो सौ अस्सी कितना हो गया पाँच सौ साठ, पाँच सौ साठ और तीन सौ, पाँच सौ साठ और तीन सौ आठ सौ साठ, आठ सौ साठ और साठ नौ सौ बीस, नौ सौ बीस और बारह सौ, नौ सौ बीस और बारह सौ, नौ सौ बीस और हज़ार जोड़ लेंगे, नौ सौ बीस की बजाय हज़ार जोड़ लेंगे, ठीक है। बारह सौ प्लस हज़ार कितना आएगा बाईस सौ, बाईस सौ में से अस्सी घटा देंगे इक्कीस सौ बीस, ठीक है, यही आ जाएगा आपका इक्कीस सौ बीस आपका आ गया यहाँ पे टोटल, ठीक है। इक्कीस सौ बीस जो आपका टोटल आ गया, कितने में से पाँच प्लस छः ग्यारह, ग्यारह और आठ कितना हो गया उन्नीस, उन्नीस और नौ अट्ठाईस, अट्ठाईस और ये बारह चालीस, चालीस से इसको भाग दे देंगे कितना आ जाएगा पाँच पाँच बीस और यहाँ पे तिरपन, तिरपन परसेंट आपका एग्रीगेट। वैसे डेविएशन से करते तो भी लगभग इतना ही लगता है, क्योंकि इतना पांच वैल्यू, पांच वैल्यूज का डाटा दिया है तो कैलकुलेट करने में थोड़ा थोड़ा टाइम लगता है, कम से कम पाँच सात सेकंड तो लगते हैं। ये एग्जामिनर जानबूझ के भी दे देता है, ये तो छोड़ने के लायक भी नहीं है ना, एग्जाम टाइम में करने लायक है, इस टाइप का सवाल बन जाता है। थोड़ा सा लंबी कैलकुलेशन करने में थोड़ा सा, इसलिए एग्जामिनर फंसाने के लिए देता है। इसीलिए आपको क्या करना है, डेली जो है मैंने जैसे स्ट्रेटेजी के वीडियो में बताया था, कम से कम जो है दस से बीस जो है एडिशन, सब्सट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन वगैरह आपको हर रोज़ प्रैक्टिस करना है, ताकि जब एग्जामिनर इस टाइप के लंबे सवाल दे तो आप फटाक से बना पाए। मैं तो समझाने के कारण इसको इतना लेट ले ले जाता हूँ, नहीं तो आप तुरंत इसको जो है बहुत ही कम टाइम में कर सकते हैं। जैसे जैसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे वैसे वैसे आपकी स्पीड बढ़ती जाएगी। आपको मैं टाइम बता के आपके दिमाग में प्रेशर नहीं डालना चाहता। जब हम रिवीजन में आएंगे तब मैं बताऊंगा कितने टाइम में इसको किया जा सकता है, ठीक है। चलिए सेकेंड लास्ट क्वेश्चन करते हैं। ड्यूरिंग एक जो है फर्स्ट ईयर में जो है एक स्कूल की स्ट्रेंथ जो है बारह परसेंट बढ़ गई, सेकेंड ईयर में जो है बारह परसेंट से घट गई, और जो है थर्ड ईयर में जो है दस परसेंट से फिर बढ़ गई। तो तीसरे साल के अंत में स्ट्रेंथ जो है लगभग आपकी लगभग जो है इतनी हो गई, ठीक है, लगभग इतनी हो गई दस हज़ार आठ सौ बयालीस। तो व्हाट वाज द स्कूल की स्ट्रेंथ बिगनिंग में कितनी थी, हमें यही बताना है, ठीक है। चलिए करते हैं। पिछली बार मैंने कुछ और तरीका बताया था, इस इस मेथड से भी कर सकते हैं। ओल्ड और न्यू, पहले कुछ था अब नया आ गया, ठीक है। तरीका वही है, बस लिखने का फॉर्मेट बदल रहा है, ठीक है। बारह परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, तीन बटे पच्चीस, यानी तीन बढ़ा पच्चीस में से, पहले पच्चीस से तो अब अट्ठाईस हो गई फर्स्ट ईयर में, ठीक है। फर्स्ट ईयर में आपकी पच्चीस बढ़ गई, अट्ठाईस हो गया। सेकेंड ईयर में आपका जो है बारह परसेंट घट गया, मतलब पहले पच्चीस था तो अब कितना हो गया बाईस। इसके बाद थर्ड ईयर में क्या दस परसेंट से बढ़ गया, थर्ड ईयर में आपका दस परसेंट से बढ़ गया, दस था अब ग्यारह हो गया, ठीक है। यही दिया, कर लेंगे पच्चीस गुने पच्चीस छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस गुने दस छः हज़ार दो सौ पचास, अट्ठाईस अट्ठाईस, और यहाँ पे थोड़ा सा कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। अट्ठाईस दुगुनी छप्पन और छप्पन और एक सौ इक्कीस। देखिए अट्ठाईस को क्या करेंगे, अट्ठाईस गुने दो गुने ग्यारह गुने ग्यारह ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है ना। इधर कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, इधर कर लेते हैं। इसको ऐसे लिख सकते हैं अट्ठाईस गुने दो गुने ग्यारह गुने ग्यारह, ऐसे लिख लिखा जा सकता है ना। इस बाईस को मैंने दो लिख दिया, ठीक है। अब इस दो को हटा के मैं अगर इधर ले आऊँ, इस दो और इस अट्ठाईस को गुना कर दो तो ये कितना बन जाएगा, छप्पन। तो छप्पन और ग्यारह का वर्ग कितना होता है एक सौ इक्कीस, छप्पन गुने एक सौ इक्कीस करेंगे, छप्पन एक से गुना करेंगे छप्पन आ गया, और बा, बारह से गुना करेंगे बारह छः बहत्तर, बहत्तर हाथ में बचा सात, बारह पंजे साठ और यहाँ पे सिक्सटी सेवन, कितना आ गया छः सात सिक्स सेवन सेवन सिक्स।
ठीक है, ये छः सात सात छः, यही आपका आंसर यहाँ पे आ गया, छः सात सात छः। ठीक है, कैलकुलेशन कैसे करनी है, इजी कैसे करना है, कैसे तोड़ना है कैलकुलेशन को, यहाँ पे मैंने सिखाया। ठीक है, छप्पन, क्योंकि ग्यारह का वर्ग आसान होता है निकालना, हमें हमें हम डेली प्रैक्टिस करते हैं, जैसे कि मैंने बताया आपको हर रोज प्रैक्टिस करनी है, तो ग्यारह गुने छप्पन करके आसानी से निकल जाएगा। ठीक है, पहले एक से गुना करेंगे छप्पन को, ठीक है, उल्टा कर दिया, अक्सर लोग दो ऊपर वाले डिजिट से नीचे वाले करते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे डाटा थोड़ा सा मेरे लिए आसान लगा तो मैंने इस टाइप से किया, एक को छप्पन से किया तो यहाँ पे छप्पन, इसके बाद एक डिजिट के बाद बारह को डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया, तो क्योंकि एक डिजिट के बाद किया तो यहाँ पे एक डिजिट मैंने छोड़ दिया, सिर्फ एक डिजिट छोड़ा। अगर यहाँ पे एक से मल्टीप्लाई करते तो यहाँ दो डिजिट छूटते। तो वो आप दूसरी चीज़ है, वो आप कैलकुलेशन जब करेंगे तो आप सीख जाएंगे धीरे धीरे, फिलहाल क्वेश्चन पे फोकस करते हैं। ठीक है, हमारा क्या आ गया फाइनल जो है छः हज़ार सात सौ छिहत्तर आ गया। इसकी वैल्यू किसके बराबर दी है हमें, हमें दी है दस हज़ार आठ सौ बयालीस के बराबर हमें ये वैल्यू दी है। ठीक है ना, तो ये लगभग कितने गुना है, एक, और यहाँ पे कितना बचेगा एक, यहाँ पे छः हज़ार वन। चलिए कर ही लेते हैं क्योंकि ये डाटा ही टफ है, अप्रोक्स कैलकुलेशन देनी है। देखिए कैसे करेंगे, ये लगभग कितना जाएगा आपका, ये जो है छः हज़ार छः हज़ार सात सौ छिहत्तर में से इसको भाग देंगे तो कितना से जाना चाहिए, लगभग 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 इसका कितना हो जाएगा छः हज़ार और इसका आधा कितना हो गया तीन हज़ार, छः हज़ार और तीन हज़ार, नौ हज़ार, नौ हज़ार और इधर सात सौ और इधर तीन सौ लगभग जाएगा, मतलब कितना हो गया दस हज़ार, लगभग दस हज़ार के आसपास जाएगा। मतलब ये लगभग जो है डेढ़ गुना है इसका, तो इसका भी ये डेढ़ गुना होगा, क्योंकि हमें बताना ही लगभग अप्रोक्स में है आंसर, क्योंकि नियरली दिया है, लगभग दिया है, लगभग दिया है, तो हमें इसको क्या करेंगे, इसको डायरेक्ट जो है एक पॉइंट पाँच से गुना कर देंगे। छः दो पाँच जीरो को एक पॉइंट पाँच से गुना करेंगे, एक पॉइंट पाँच से गुना करेंगे तो ये जीरो खत्म हो जाएगा, ये बचेगा कितना यहाँ पे पंद्रह, पंद्रह पाँच पचहत्तर, हासिल सात, पंद्रह दुगने तीस, सात सैंतीस, बचा कितना तीन, पंद्रह छः नब्बे और ये तिरानवे, लगभग नौ हजार सात सौ पचहत्तर, मतलब नौ हजार लगभग हमने कम ही लिया है वैल्यू, कम ही मान के चला है, वन पॉइंट फाइव मान के चला है, वन पॉइंट सिक्स के लगभग जाता है, पॉइंट सिक्स भी जा सकता था, तो हम लगभग नौ हज़ार के आसपास है, साढ़े नौ हज़ार के आसपास, तो साढ़े नौ हज़ार के आसपास हमारे पास एक ही वैल्यू है, वो है ऑप्शन नंबर बी दस हज़ार। ठीक है, ये अप्रॉक्स कैलकुलेशन है क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी अप्रॉक्स में दिया हुआ है तो हमें कैलकुलेशन भी अप्रॉक्स में ही निकाल, डाटा ही जब अप्रॉक्स है तो आंसर भी हमारा अप्रॉक्स ही आएगा, ठीक है। ये आपको समझने की ज़रूरत है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। चलिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, आज का आखिरी सवाल, आज का आखिरी सवाल करते हैं। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट एक, क्ला, एक क्लास में जो है ए और बी में जो है बहत्तर है, एक दो क्लासेस है ए और बी, उसमें टोटल जो है बहत्तर स्टूडेंट है। क्लास ए में जो है चालीस परसेंट ज़्यादा स्टूडेंट है बी के कंपैरिजन में। अगर बी में <clears throat> बी के कंपैरिजन बी में अगर सौ परसेंट बच्चे हैं तो ए में जो है एक सौ चालीस परसेंट है। एवरेज मार्क्स जो है बी में जो है पचास परसेंट ज़्यादा है। एवरेज मार्क्स जो है क्लास बी के स्टूडेंट का पचास परसेंट ज़्यादा है ए से। अगर एवरेज मार्क्स सारे बच्चों का अंठावन है तो एवरेज मार्क्स एक एक कक्षा ए के स्टूडेंट्स का एवरेज मार्क्स क्या होगा हमें यही बताना है, ठीक है। चलिए करते हैं। ए और बी हमारे पास दो क्लासेस है, ठीक है। टोटल जो है बहत्तर है और कितना नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं हमारे पास चालीस, ए में चालीस परसेंट ज़्यादा है, मतलब चालीस की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है दो बटे पाँच, मतलब दो ज़्यादा है पाँच से, ए में दो ज़्यादा है, सात ज़्यादा है पाँच से, पाँच कितने बी में, यही सवाल में दिया है, ठीक है। Average marks of student B is fifty percent more than A, मतलब फिफ्टी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है एक बटे दो, एक बी बी के जो एवरेज मार्क्स है वो एक ज़्यादा है ए से, ए की वैल्यू कितनी है दो, ए की पचास परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू एक बटे दो, एक बी की जो एवरेज जो है मार्क्स है वो कितना एक ज़्यादा है ए से, ए की वैल्यू क्या हुई दो, एक ज़्यादा है तीन, तो यहाँ पे हम कर लेंगे इसका एवरेज मार्क्स कितना निकल के आएगा, वेटेड एवरेज से निकाल लेंगे। डेविएशन हम पिछली बार, इस बार ये डाटा क्योंकि बहुत छोटा है तो वेटेड एवरेज ही ज़्यादा आसान है। सात तीन इक्कीस और पाँच दस, इक्कीस और दस इकतीस, इकतीस बटे सात पाँच बारह, इकतीस बटे बारह की वैल्यू कितनी है हमारे पास, हाँ सात तीन इक्कीस और दस अंठावन, हाँ हाँ कुछ तो गड़बड़ हो रही है, एक सेकेंड है। अच्छा बी का थर्टी परसेंट ज़्यादा है, यही तो प्रॉब्लम हुई थी, बी का थर्टी फिफ्टी परसेंट ज़्यादा है ना, तो ए का अगर दो है, यहाँ पे तो सब किया था लिखने में गड़बड़ कर दिया था, ए का दो है तो बी का पन बी का तीन है, ठीक है। यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी। सात दुगुनी चौदह और पंद्रह कितना हो गया उनतीस, सात दुगुनी चौदह और यहाँ पे सात दुगुनी चौदह और पंद्रह कितना हो गया उनतीस, उनतीस बटे सात और पाँच से भाग कितना देंगे बारह, बारह से भाग देंगे तो इसकी वैल्यू किसके बराबर है अंठावन के बराबर। यहाँ से जाएगा दो, ठीक है, दो, दो से चला जाएगा तो एक की वैल्यू हमारी कितनी हो गई चौबीस। हमसे क्या पूछा है average marks of student A की कितनी है, चौबीस का कितना, ए में कितना हमारा निकल के आया वैल्यू दो और एक की वैल्यू कितनी है चौबीस, तो इसको क्या करेंगे दो से गुना कर देंगे, तो यहाँ भी दो से गुना करेंगे तो कितना बनेगा चौबीस, ठीक है ना, तो चौबीस नहीं सॉरी अड़तालीस आएगा ना, ये क्या है अड़तालीस आ जाएगा, ठीक है, तो अड़तालीस हमारा ऑप्शन फोर ये राइट आंसर है, ठीक है। देखिए का मुझे लगता है शायद वीडियो थोड़ा सा लंबा खींच गया होगा, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि आपको पूरी अपनी संतुष्टि के हिसाब से पूरा अच्छे से डिटेल एक्सप्लेनेशन दूँ। काफ़ी मेहनत लगती है इसमें, क्वेश्चन बनाने होते हैं, सॉल्यूशन समझाने लायक बनाना होता है कि बच्चों को समझ में आए, स्टेप वाइज उसको तोड़ना होता है। तो मैं जितनी मेहनत कर रहा हूँ मुझे उम्मीद है कि आप उसकी कदर कर रहे होंगे और वीडियो को अच्छे से देख के अपने तैयारियों में उसको जो है अच्छे से उपयोग में ला रहे होंगे। तो ठीक है, इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा, ठीक है। और अगर आप हम हमसे जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के स्टार्टिंग में जो मैंने बताया और नीचे दिए जा रहे नंबर्स पे आप संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ठीक है, लगे रहिए ऐसे पढ़ाई में, और इस बार सिलेक्शन लेना है, दो हज़ार चौबीस है, इलेक्शन का भी टाइम है, हर, हर एक जगह पे इलेक्शन है, हर स्टेट में इस हिसाब से रिक्रूटमेंट भी बहुत तेज़ी से आ रही है, फॉर्म हर, हर जगह पे निकल रहे हैं वैकेंसी के, और उसमें वैकेंसीज भी काफ़ी अच्छी अच्छे नंबर्स में, बड़े मतलब एक दो कुछ छिटपुट वैकेंसीज नहीं है, काफ़ी अच्छे नंबर में वैकेंसीज आ रही है। तो दो हज़ार चौबीस एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके लिए कि आप यहाँ पे सिलेक्शन ले लें, ठीक है। इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं, धन्यवाद, जय हिंद।